Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं आपकी होस्ट रश्मि। अगर आप लोग अपने गार्डन को पूरे गर्मी खूबसूरत बनाए रखना चाहते हैं तो मैं एक प्लांट आपको सजेस्ट करना चाहूँगी, वो है कोलियस। आप देखेंगे मेरे गार्डन में भी कि कोलियस कितनी खूबसूरती से अपने रंग बिखेर रहा है। और ये अगर आप लोगों के यहाँ बारिश हो चुकी है तो अभी आप इस प्लांट को ज़रूर लगाएं। आज मैं इसी के बारे में आप लोगों से बात करूंगी, तो चलिए चलते हैं हमारी वीडियो में। आप मेरे आसपास देख रहे हैं, यहाँ पे बहुत सारी वैरायटी के कोलियस लगे हुए हैं और मैं इनको साल दर साल, मैं नर्सरी से ज़्यादा प्लांट नहीं लेती हूँ, बस कलर ऐड करने के लिए कभी पसंद आ गया तो मैं इनकी कोई वैरायटी ले लेती हूँ और उससे कटिंग के थ्रू मैं बहुत सारे प्लांट बना लेती हूँ। और ऐसे करते करते मेरे पास अभी इतना सारा प्लांट आ गया है। और अभी जैसे देखें, इस समय जो गर्मी का मौसम होता है वो इतना गर्म होता है कि फूल खिलते नहीं हैं, दो चार ही फूल खिलते हैं। ऐसे में अगर आपके गार्डन में इस तरह के Colourful प्लांट हों, ये बहुत, अगर आप इसके बारे में जानते हो, इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन पूरी हो, तो सच माने ये प्लांट बहुत इजी ग्रोइंग है, बहुत अच्छे से चलता है और इसकी पूरी लाइफ एक साल की होती है। तो एक साल में हमें नया प्लांट बना लेना है और सालों साल ऐसे करते करते स्टेप बाय स्टेप ये प्लांट हमारे यहाँ हमेशा रहते हैं। लेकिन आज मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ कि किस तरह से मैं इनका केयर करती हूँ जिससे ये सालों भर मेरे पास बने रहते हैं। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं इसके बारे में बता दूँ कि ये जितना आसान है लगाने में, उतना ही जल्दी ये सूख भी जाता है, इसलिए इस पर थोड़ी केयर की ज़रूरत है। आज मैं इन्हीं चीज़ों के बारे में आपसे डिस्कस करूँगी। सबसे पहले हम इसकी सॉइल की बात कर लें तो इसके लिए पर्टिकुलर किसी स्पेशल सॉइल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हमारा जो गार्डन सॉइल है, मैं जैसे प्रिपेयर करती हूँ वो मैं आपको बता रही हूँ। नॉर्मल गार्डन सॉइल में मैं चाय की पत्ती सूखी हुई, जो धुली हुई चाय की पत्ती यूज्ड होती है, उसमें इम्पैक्ट कम हो जाता है क्योंकि बहुत तेज़ होती है चाय की पत्ती, उसको मैं मिला लेती हूँ मिट्टी में। इससे हमारी मिट्टी थोड़ी भुरभुरी भी हो जाती है। और जैसे मान लें कि इतना बड़ा आपका ग्रो बैग है तो एक मुट्ठी चाय की पत्ती उसमें हमें डालनी है। और देखें मैं क्या मिलाती हूँ, यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाने के लिए रखी हुई हूँ। ये देखें, ये मिक्स मेरी धुली हुई चाय की पत्ती और एग शेल है। अगर आप एग नहीं खाते हैं तो आप इसको अवॉइड कर सकते हैं, इसकी जगह आप काउडंग manure थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं, या फिर आप compost जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। ये एगशेल डालने का मेरा ये रहता है कि इससे कैल्शियम मिलता है, जिससे इसकी पत्तियां बहुत शाइनी बनी रहती हैं, जो कलर होता है वो निखर के आता है, इसलिए मैं इसमें एक्सेल ज़रूर डालती हूँ। और इससे थोड़ा मिट्टी भी आपकी भुरभुरी और एयरी हो जाती है। आप बस इसमें एक चीज़ इसकी मिट्टी में ध्यान रखने वाली चीज़ है कि ये इसका ड्रेनेज सिस्टम बहुत अच्छा होना चाहिए। बहुत नाजुक प्लांट होता है तो ड्रेनेज सिस्टम अगर अच्छा नहीं होगा, पानी थोड़ा भी रह गया तो ये प्लांट एक दिन में ही मर जाता है, इसलिए इस बात का आप लोग ज़रूर ध्यान रखें। तो देखिए यहाँ मेरी मिट्टी नॉर्मल गार्डन सॉइल ये प्रिपेयर्ड है, प्रिपेयर करके रखी हुई है। आप देखेंगे, आप इसमें कुछ सूखे पत्ते इस तरह के भी ऐड कर लें। चूँकि मेरे में ये डला हुआ है, मिट्टी तैयार है, इसलिए मैं आप लोगों को डाल के नहीं दिखा रही हूँ, लेकिन आप सूखे पत्ते ज़रूर ऐड करें, इससे भी आपकी मिट्टी भुरभुरी रहती है। थोड़ा सा डाल दें और इसको स्पेशल किसी मिट्टी की ज़रूरत नहीं। ये देखें, मैं इसमें तकरीबन ये मिक्स्ड एक्सेल और ये चाय की पत्ती है, ये भुरभुरी, ये डाल दूंगी 2 मुट्ठी, बस ऐसे ही क्रश करके हाथ से। ये इसकी मिट्टी हो गई तैयार और इसमें हमें अब बार बार कोई भी compost डालने की ज़रूरत नहीं है। कभी कभी 3 से 4 महीने में कभी 1-2 चम्मच इसमें compost डाल दें बस।
अब देखें इसकी जो कटिंग लगेगी वो कैसे लगेगी वो मैं पहले आपको बता देती हूँ, क्योंकि ये जो हमने मिट्टी प्रिपेयर किया है ये जब हमारे रूट निकल जाएंगे कटिंग्स के उसके बाद ट्रांसप्लांट करेंगे हम इस मिट्टी में। लेकिन जो कटिंग हम लगाएंगे वो बिल्कुल प्लेन मिट्टी में, जिसमें कोई खाद ना हो, ऐसी मिट्टी में लगाएंगे। तो अब आप देखें, यहाँ आप देखें, यहाँ पे ये मैंने 4 कटिंग्स कल लगाई थी, कल शाम में, और ये देखें अभी ये मुरझाई हुई हैं। इस तरह से आप जब कटिंग लगाते हैं तो ये तकरीबन 1 वीक का टाइम लेती हैं, एक सप्ताह लग जाता है। एक सप्ताह के बाद आप देखेंगे धीरे धीरे इसकी पत्तियां अपने आप ठीक होने लगेंगी और ये थोड़ी सी भी अगर इसमें रूट निकल जाती है तो ये देखेंगे बहुत जल्दी बढ़ना शुरू हो जाता है। और यहाँ देखें, यहाँ भी मैंने ये एक कटिंग लगाई है, ये भी 1-2 दिन पहले का है और ये
तकरीबन लग चुका है, ये 1 वीक हो चुके हैं। तो आप देखें ये प्लांट इस तरह से हो जाएगा और अगर ऐसे हो जाए तो आप समझें आपका प्लांट लग चुका है। और लगानी कैसे है वो मैं दिखा देती हूँ आपको। हमेशा Coleus को लगाते समय ब्लेड का इस्तेमाल करें, शार्प ब्लेड का, क्योंकि मैंने देखा है कि नाइफ़ या कैंची से अगर हम इसे काटते हैं तो इसका जो आप यहाँ देखें, इसकी जो ये डंडी है इतनी सॉफ्ट होती है कि इसके टिश्यूज़ फट जाते हैं। कभी भी आप देखें कटर से काट करके इसके नीचे का जो टिश्यू है, ज़्यादातर प्लांट इसी वजह से नहीं लेते हैं, लग पाते हैं, क्योंकि इसके ये डैमेज हो जाते हैं, ये जो टहनी है डैमेज हो जाती है, इसलिए हम ब्लेड का इस्तेमाल करते हैं। और आप देखें किस तरह की हमें कटिंग लेनी है वो मैं आपको बता दूं। जब ये बहुत बड़े हो जाते हैं तो ये थोड़े ऊडी हो जाते हैं, हालांकि ऊडी ब्रांच भी लग जाती हैं लेकिन वो खूबसूरती नहीं रहती, वो टेंडरनेस जो होता है वो नहीं रह पाता है। इसलिए आप देखें कि किस तरह की ब्रांच हमें सेलेक्ट करनी है। ये देखें, ये हमारा एक प्लांट है और इसमें मैं ये देखें ऊपर की तरफ जिसमें ये पत्तियां निकल रही हैं ऊपर की तरफ, इस तरह का एक सॉफ्ट सा ब्रांच हमें चूज कर लेना है जिसमें 2-3 नोड हों। देखिए एक नोड ये दिख रहा है, ये दूसरा दिख रहा है, ये 2 नोड हमें मिट्टी में दबाने हैं। ये देखें, ये तो हमें यहाँ इसके नीचे से कट कर लेना है। तकरीबन 5 इंच या 6 इंच का हमें इस तरह से कटिंग लेनी। देखें आप ये कितनी शार्प कटिंग है। अगर यही हम कैंची से करते तो आप देखते हैं यहाँ आपको पता भी नहीं चलेगा, लेकिन इसके डैमेज हो जाते हैं टिश्यूज़, फिर वो लग नहीं पाता प्लांट।
ये देखें, ये हमने बाकी सारे नीचे से कट कर दिए हैं, सिर्फ ऊपर की 2 या 3 पत्ती हम रखेंगे, क्योंकि अगर इसमें ज़्यादा पत्तियां होंगी तो ये एनर्जी लेती रहेंगी और रूट निकलने में प्रॉब्लम होगा। और अगर आप चाहें ये ऐसे भी लग जाती हैं, लेकिन आप चाहें तो आप रूटिंग हार्मोन लगा सकते हैं, इसमें हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं, दालचीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आपके पास एलोवेरा है तो आप एलोवेरा, डायरेक्ट एलोवेरा लेकर के उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आप लोगों को दिखाई देती हूँ। मैंने एक एलोवेरा की छोटी सी टहनी ले ली है, इसका ऊपर का जेल निकाल लें और इस तरह से इसमें जेल लगा दें। ये देखें, जितने दूर तक आपको मिट्टी में डालना है एलोवेरा का जेल लगा दें, तब ये 100% इसका सक्सेस रेट हो जाएगा। ये देखिए, मैं इसी में लगा रही हूँ क्योंकि मेरी इस मिट्टी में कोई खाद नहीं है, ये नॉर्मल गार्डन सॉइल है, इसलिए मैं इसी में थोड़ा सा डिग करके लगा देती हूँ।
पानी डाल देंगे। मेरी मिट्टी में नमी बहुत ज़्यादा है, इसलिए मैं इसमें पानी नहीं डाल रही हूँ। और इसको बिल्कुल शेड में रखना है। एक सप्ताह से 10 दिन तक आप इसको बिल्कुल शेड में रखें। उसके बाद धीरे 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 आप मॉर्निंग सन में रखेंगे। उसके बाद आप चाहें तो इसे फुल सन में रख सकते हैं। और आप देखें कि मेरा ये पूरा एरिया ओपन है और ये मेरे सारे प्लांट ओपन एरिया में ही रखे हुए हैं। अगर आप इसको शेडी प्लेस पे रखते हैं तो ये लेगी हो जाएंगे और इसकी पत्तियों में ये चमक नहीं होगी। इनको भी धूप की बहुत ज़रूरत होती है, लेकिन हमें धूप मॉर्निंग की 5 घंटे की धूप या फिर शाम की 4 से 5 घंटे की धूप चाहिए। ये जो बीच का टाइम होता है वो इनके लिए डायरेक्ट सनलाइट बहुत ही हानिकारक होता है। इससे इसकी लीव्स जल जाती हैं और बहुत जल्दी ये प्लांट नीचे से येलो होने लगते हैं पत्ते, और इस तरह का प्लांट आपका नहीं दिखेगा। मेरा ओपन एरिया है, लेकिन मैं बड़े प्लांट के नीचे इसको रखती हूँ, जिससे इसे छन के धूप की रोशनी मिलती है। और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जैसे जैसे सन का डायरेक्शन जहाँ तेज़ और कम होता है, आप एक ही कलर के प्लांट अगर अलग-अलग एरिया में रखे हुए हैं तो आप देखेंगे कि इसके प्लांट की ब्राइटनेस, इसके लीफ की जो ब्राइटनेस होती है वो अलग-अलग होगी। जैसे कहीं पे ये एक ही है, लेकिन कहीं पे ये एकदम डार्क हो जाएगा, कहीं पे एकदम लाइट हो जाएगा। अब हमें जानना है कि वाटरिंग कैसे करनी है। तो ये भी बहुत ट्रिकी है वाटरिंग करना, क्योंकि मॉइस्ट मिट्टी पसंद है इसे, और अगर मिट्टी थोड़ी भी ड्राई होती है तो आप देखेंगे कि पत्ते नीचे से येलो होने लगेंगे आपके। तो इसके लिए क्या करना है आपको, जो मैंने बताया, एकदम मिट्टी को वेल ड्रेन रखें, नीचे बहुत सारे होल रखें। अगर आपका प्लास्टिक का प्लांट है तो भी, ये प्लांटर है तो इसमें 4-5 होल रखें। इस तरह के ग्रो बैग हैं, इसमें भी बहुत सारे छोटे-छोटे नीचे होल दिए हुए हैं। तो मतलब पानी अगर जाए भी, जैसे बारिश का सीजन भी आ रहा है तो बारिश तो होगी ही, लेकिन आपका पानी निकलते रहना चाहिए उससे, तब ये प्लांट बहुत अच्छा चलता है। तो इसका ध्यान रखें। मैंने देखा है कि इस पे कोई पेस्ट अटैक नहीं होता, लेकिन फिर भी जैसे मौसम चेंज होता है उस समय आप इस पे नज़र रखें, क्योंकि ऐसे तो पेस्ट अटैक नहीं होता, लेकिन अगर हो जाता है तो आपके सारे प्लांट इन्फेक्टेड हो जाएंगे। क्योंकि मेरे साथ ऐसा हो चुका है ठंड के टाइम में, मैंने ध्यान नहीं दिया और वो जो छोटे वाले एफिड्स होते हैं पत्ते के पीछे रहते हैं, तो कभी-कभी इसके पत्तों को पलट के देख लिया करें, क्योंकि एफिड ही इसे नुकसान पहुंचाते हैं और बाकी इसे कोई इस तरह की इल्लियाँ और किसी तरह के कैटरपिलर इस प्लांट को नहीं खाते, तो निश्चिंत रहें।
fertilizer के मामले में भी ये प्लांट बहुत अच्छा है, क्योंकि आपको इसमें कोई fertilizer की टेंशन नहीं लेनी है, बार बार इसमें कोई fertilizer नहीं डालना है। अब आपने देखा कि मैंने इसमें चाय पत्ती और एगशेल डाल दिया है। अब इसमें मैं करीब 7-8 महीने तक कोई fertilizer नहीं डालूंगी। जब मैं देखूंगी कि प्लांट का ग्रोथ थोड़ा स्लो हो रहा है, तब मैं 2-4 चम्मच जो भी अवेलेबल compost हो, काउडंग manure हो, सबसे अच्छा है, 2-2 चम्मच डाल दें, ज़्यादा भी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस प्लांट की ग्रोथ होती रहेगी। और एक और बात बताना चाहूँगी, ये पेरेनियल और एनुअल दोनों प्लांट में गिना जाता है। पेरेनियल का मतलब है कि जो प्लांट आपके 2 से 3 साल तक चलते हैं या उससे ज़्यादा भी चलते हैं, और जो एनुअल प्लांट होते हैं वो उनकी लाइफ सिर्फ 1 साल की होती है। तो जनरली इनकी लाइफ 1 साल ही होती है, उससे ज़्यादा ये चल भी जाते हैं तो ये बहुत उडी हो जाते हैं और दिखने में सुंदर नहीं लगते, इसलिए इसको टेंडर ही इस तरह का ही दिखना चाहिए। तो इसके लिए आपको जैसे ही इसका 1 साल होने को आए, आपको लगे कि प्लांट मेरा बहुत ग्रो हो गया है, ऊपर के सारे टिप्स काट के इसको रीग्रो कर दें। बस यही इसके सक्सेसफुल होने का सबसे बड़ा रीज़न है।
आपने अभी देखा कि कटिंग से हम कैसे लगाते हैं। जब हमारा प्लांट थोड़ा मैच्योर हो जाए तो हमें उसे ट्रांसप्लांट करना है। तो ये देखें, ये मैंने कटिंग से प्लांट लगाई हुई हैं, इसमें 4 प्लांट हैं और इसको मैं इतने बड़े ग्रो बैग में लगा दूंगी। और कभी-कभी 2-3 प्लांट मिक्स करके भी लगाएं, बड़े सुंदर दिखते हैं। तो यहाँ पे मैं ऐसा ही करूँगी। ये देखें, इसमें 4 से 5 प्लांट हैं, 1 2 3 4 5, 4 से 5 प्लांट हैं। इसको मैं, हमारी मिट्टी बनी हुई है, बस बिना डिस्टर्ब किए हुए। इसके रूट बहुत नाजुक होते हैं, तो ध्यान रखें कि रूट बॉल बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना हो, बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं होना है। देखें पूरा रूट बॉल इसका बना हुआ है, सीधे सीधे हमें इसमें डाल देना है। चूँकि मेरा ये प्लांट बहुत ज़्यादा लेगी है, इसलिए मैं इसको अभी काट दूंगी ताकि ये देखें मेरी ये भी एक कटिंग तैयार हो गई है। ये भी मैं इसी में लगा दूंगी साइड में, ताकि ये मेरा मिक्स एंड मैच हो जाए।
और बुशी बनाने के लिए किस तरह पिंच करते हैं वो मैं आप लोगों को दिखा दूं। देखें यहाँ पे ये दो लीव निकले हुए हैं, इसको पिंच कर देना है। यहाँ से पिंच कर दूंगी। अब आपको कभी इसका अपडेट दिखाऊंगी कि कैसे ये बुशी होकर के कितना सुंदर दिखता है एक दूसरे के साथ मिक्स होकर के। देखें मेरे पास कितने डिफरेंट वैरायटी के Coleus हैं। आप ये देखें, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है। ये देखें ये नियॉन कलर के, ये भी थोड़े से डिफरेंट हैं। और यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं, ये वाला भी बहुत खूबसूरत है, ये भी डिफरेंट है। ये सारे थोड़े थोड़े डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हैं। मैं आपको यहाँ दिखा दूँ, ये मेरा एक प्लांट देखें छोटे ही गमले में लगा हुआ है और आप इसको छोटे से छोटे और बड़े से बड़े प्लांटर में लगा सकते हैं। ये देखें, ये मेरे करीब 10 इंच के प्लांटर में लगा हुआ है। बहुत बड़ा गमला नहीं है, लेकिन मैंने इसको पिंच कर करके बुशी बना दिया है। अगर आप चाहते हैं कि आपका प्लांट इस तरह का बुशी हो तो जैसे ही आपका प्लांट थोड़ा सा बड़ा हो उसको ऊपर से पिंच कर देना है और फिर जब उसमें से दो ब्रांच निकलेंगे फिर उसे पिंच कर देना है। ऐसे करते करते ये देखें, अभी मैं एक बार और इसकी पिंचिंग करूँगी ताकि वो बिल्कुल बड़ा सा गोल सा शेप ले लेता है। यहाँ भी आप देख सकते हैं, ये देखें ये कितना खूबसूरत मेरा प्लांट है, आप इसको देख सकते हैं। इसको भी मैंने पिंच कर करके इस कदर बुशी बना दिया है। इसका शेड देखें कितना सुंदर है, लगता है इस पर कलर के छींटे पड़े हुए हैं, इतना सुंदर प्लांट है ये। ये भी मैं आपको एक वैरायटी दिखाना चाहती हूँ। ये देखें, ये भी बिल्कुल डिफरेंट वैरायटी है और इसका कलर शेड, कलर कॉम्बिनेशन देखें बहुत ही सुंदर है। मैंने इसमें 3 कटिंग लगाई हुई हैं, लेकिन ये वैरायटी बहुत सुंदर और बहुत कम दिखने वाली वैरायटी है। ये देखें, ये Coleus की एक मेरे पास वैरायटी है, ये बहुत रेयर होता है। ये ब्रॉन्ज कलर के इसके लीफ हैं। ये ऊपर वाले आप लीफ को छोड़ दें, ये नीचे देखें मेन इसका जो लीफ है वो इस कलर का होता है। और यहाँ देखें ये इस कलर का, ये ब्रॉन्ज कलर है और ये बहुत बहुत रेयर है, बहुत कम देखने को मिलते हैं। ये देखें इस जगह मैंने एक साथ बहुत सारे Coleus लगा रखे हैं और यहाँ पे फुल सनलाइट आती है। थोड़ा सा मेरे चूँकि पेड़ पौधे थोड़े बड़े हैं इसलिए कभी बीच में जैसे दोपहर का टाइम होता है तो थोड़ा सा उसके शेड से ये यहाँ पे इस कदर खूबसूरत हो रखे हैं। लेकिन अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल बटन को ज़रूर दबाएं। Live nature, love nature. Thank you.